नमस्कार, Beginner's Kitchen by Shalini में आपका स्वागत है। आज हम यहाँ पे बिरयानी बनाने जा रहे हैं और ये बिरयानी इतनी लजीज होती है, इतनी स्वादिष्ट होती है कि आपका पेट भर जाएगा लेकिन मन नहीं भरेगा। इस बिरयानी की खासियत इसमें पड़ी हुई सोयाबीन बरियाँ हैं। बरी का स्वाद तो आप सब्जी बनाइए, मंचूरियन बनाइए इसका, तब भी उतना ही स्वादिष्ट लगता है। और इस बिरयानी के साथ मिलके तो बिल्कुल ही मज़ेदार टेस्ट इसका आ जाता है। इसमें पड़ने वाली ये बरी बिरयानी को इतना बेहतरीन स्वाद दे देती है कि बताया नहीं जा सकता है। आप ट्राई करेंगे तभी आपको इसका स्वाद पता चलेगा। करना क्या है, एक कप मैंने यहाँ पे सोयाबीन बरी ली है। इसको मैंने गर्म पानी में डाल के सोक करके, जो एक नॉर्मल प्रोसेस होती है सोयाबीन को भिगो के सोक करके हम लोग बनाते हैं, वैसे ही इसको मैंने गर्म पानी में डाल के और इसे फूलने दिया और उसके बाद निकाल लिया है। अच्छा, अब इसमें करना क्या है, पहले हम इसे मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के लिए इसमें मैं लगभग आधा कप दही यूज़ कर रही हूँ, जो कि खट्टी नहीं है, प्लेन दही इसमें मैं मिक्स करूँगी। साथ में इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और ये मैंने डाला थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ी सी लाल मिर्च और ये है अदरक लहसुन का पेस्ट। सारा कमाल तो इस अदरक लहसुन के पेस्ट में ही होता है, बिल्कुल स्वाद को इतना बढ़ा देता है। अच्छा, साथ में आप जो सब्जियां इंक्लूड करना चाहिए, जैसे मुझे गाजर पसंद है, गाजर मैंने यूज़ कर लिया है। आलू आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, शिमला मिर्च डाल सकते हैं, आपको जो पसंद आए, ठीक है। मैं यहाँ पे सिर्फ गाजर का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसको ऐसे मिक्स करके मैं रख दूँगी। 10 से 15 मिनट ये बिल्कुल अच्छे से मैरिनेट हो जाएगा, सोक कर लेगा दही के फ्लेवर को और नमक और मसाले के फ्लेवर को। अच्छा, साथ में क्या किया है, ये मैंने लगभग छः प्याज काटी हैं, मीडियम साइज़ की छः प्याज, जो अभी बताती हूँ कि इसका करना क्या है। अच्छा, साथ में लिया है जीरा, लौंग चार से पाँच और काली मिर्च ली है दस दाने लगभग। और साथ में लिया है ये सोक किया हुआ, भिगोया हुआ, लगभग आधे घंटे मैंने इस चावल को भिगो के रखा था, एक कप चावल। ये चावल लगभग ढाई सौ ग्राम मान सकते हैं आप।
बासमती चावल है। साथ में इसमें मैं ये तेज़पत्ता, दालचीनी, बड़ी इलायची, जावित्री और ये छोटी इलायची लगभग पाँच ली हैं और ये चक्रफूल, इसको साथ में मिला के मुझे बॉयल करना है, खौलाना है, ठीक है। और साथ में मैं डाल रही हूँ यहाँ पे थोड़ा सा देखने में अट्रैक्टिव हो जाता है तो ऑरेंज कलर और खुशबू देगी ये केसर, ठीक है। शुरू करते हैं। पानी को मैंने खौलने के लिए रख दिया था, उसमें नमक डाला और जो मैंने सूखे मसाले लिए थे, जावित्री है, ये छोटी वाली इलायची है, ये चक्रफूल है, ठीक है, ये बड़ी इलायची और ये दालचीनी, साथ में ये तेज़पत्ता, ये सब हम डाल के इसे पानी को खौलने देंगे और इसी खौलते पानी में मैं चावल डाल दूँगी, ठीक है। इस चावल को हमें सिर्फ और सिर्फ 80 परसेंट ही पकाना है। यहाँ पे 20 परसेंट हमारा ये जाके जब हम इसमें दम देंगे तब पकेगा, ठीक है। ये जब तक ये इधर पकेगा, मैं ढक के इसे पकाने के लिए रख दे रही हूँ। मैं प्याज फ्राई करूँगी, ठीक है। ये पहले मैंने तेल में गरम देख लिया कि भाई प्याज डालने पे तेल अच्छे से गरम है कि नहीं। तेज़ खौलते हुए तेल में हम थोड़ी थोड़ी प्याज ऐसे करके लाल सुनहरे रंग की बढ़िया सी तल के निकाल लेंगे, ठीक है। ये हमारे बिरयानी के बीच में पड़ेंगी और ऊपर से पड़ेंगी, इसकी वजह से स्वाद जो है वो नेक्स्ट लेवल पे पहुंच जाता है। आप समझिए कि ये प्याज जो मुंह में आती है ना, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। ये देखिए इस तरीके से इसे हम बढ़िया से तल के निकाल लेंगे, जितनी प्याज है सारी। अब इसी प्याज में आ, मैंने छः प्याज काटी थी, जिसमें से लगभग पाँच का मैं ऐसे तल लूँगी और एक प्याज का हिस्सा रोक लूँगी, ठीक है। ये मेरा चावल जो है लगभग 80 परसेंट पक चुका है। अब इसका पानी मैं ड्रेन कर दूँगी, निकाल दूँगी। ये देखिए पूरी तरीके से नहीं पका है, ठीक है। पूरी तरीके से ये जाके जब हम सोयाबीन के साथ में मिक्स करेंगे तब पकेगा। अब क्या करना है, हम तड़का देंगे किस चीज़ का, जीरा डाला, अपनी ये लौंग डाली चार पांच जो ली थी, काली मिर्च डाली। जब बीच बीच में काली मिर्च आती है ना बिरयानी में, बड़ा ही टेस्टी लगती है, बहुत ही टेस्टी, बता नहीं सकती हूँ। आप टेस्ट करिएगा, आपको खुद भी बहुत ही मज़ा आएगा खा के। अब इसमें मैं ये जो प्याज एक मैंने बचाई थी, एक हिस्सा, वो डाल दूँगी, ठीक है। हल्का सा इसे, बहुत हल्का सा भूना। और हमारा जो मैरिनेट किया हुआ सोयाबीन बड़ी रखी हुई है, जिसे अभी मैंने रखा था, ये इसको मैं यहाँ पे डाल दूँगी और थोड़ा सा इसे यहाँ पे पका के हमें इसका पानी कम कर देना है, ठीक है।
इसे अच्छे से इसमें चलाएँगे इस तरीके से। अच्छा ये सारी प्रोसेस मैं तेज़ आंच पे कर रही हूँ, ठीक है, हाई फ्लेम पे। अच्छे से ये देखिए। अब इसमें क्या करूँगी मैं, थोड़ा सा बिरयानी मसाला जो ये रेडीमेड आता है मार्केट में, वो मैंने डाला है। आप कम ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिए, आपको चटपटा जितना पसंद हो या सिंपल पसंद है, सादा सा। ये डाला मैंने। अब इसमें से मैं जो ये सोयाबीन बड़ी है, लगभग जैसी मुझे चाहिए वैसी पक गई है। इसमें से लगभग एक चौथाई छोड़ के और सारी सोयाबीन बड़ियाँ मैं निकाल लूँगी। ठीक है? इसकी एक लेयर मैं ये नीचे छोड़ दूँगी, एक चौथाई भाग। ठीक है? अब इस पे मैं चावल बिछाऊँगी। जो मेरे ये पके हुए चावल रखे थे ना, वो। अच्छा आपको अगर लगता है कि बच्चे इलायची या दालचीनी नहीं पसंद करते हैं तो जब आप सर्व करिएगा, परोसिएगा तो वो हिस्सा निकाल के अलग रख दीजिएगा। अब इस चावल को अच्छे से इस पर मैं बिछा लूँगी। ऐसे इक्वली एक लेयर बना दूँगी मैं इस पर और उसके बाद ये फिर थोड़ी सी मैं इस पर ये सोयाबीन की बरियाँ डाल दूँगी। और फिर इसके ऊपर हल्का सा नमक डालेंगे चारों तरफ और साथ में फिर चावल बिछा देंगे। देखिए, नमक मैंने सोयाबीन बड़ी में अलग से डाला था, चावल पकाते समय भी डाला था, तो नमक बहुत लिमिटेड डालिएगा, अंदाज़ा लगा के कि आपके बिरयानी में नमक फिर ज़्यादा ना हो जाए। ठीक है, यहाँ पे मैं बहुत थोड़े से नमक की ज़रूरत पड़ेगी, ऑलरेडी हमारे पास हमने नमक पहले ही यूज़ कर लिया है, है ना। अब इस चावल के ऊपर से मैं ये तले हुए जो प्याज के मेरे लच्छे से हैं उन्हें मैं बिछा दूँगी और साथ में ऊपर से मैं कटी हुई धनिया और पुदीने के पत्ते हैं उन्हें डालूँगी। ये बहुत अच्छी खुशबू देने लगते हैं। ठीक है, ये अच्छे से इसको भी बिछा दिया और ये मेरा केसर वाला पानी जो है ये मैं इसमें डाल दे रही हूँ। साथ में जो मैंने ये रंग तैयार किया है, खाने वाला ये फूड कलर है, इसको ऐसे डाल दूँगी। ये जहाँ जहाँ जाएगा उतने दूर का चावल जो है वो कलर दे देगा, कलरफुल हो जाएगा और बाकी सफ़ेद रहेंगे। तो ये मिक्स कलर बहुत अच्छा लगता है। ये ऊपर हल्का सा मैंने नमक फिर डाला और इसमें लगभग एक कप पानी सफिशेंट है। आराम से इसमें चावल पक जाएगा और आपकी ये बिरयानी बढ़िया सी तैयार हो जाएगी। अब हम क्या करेंगे, इसका ढक्कन बंद कर देंगे और इस पर प्रेशर बनने तक का इंतज़ार करेंगे। जब प्रेशर बन जाएगा इसमें अच्छा सा, तब हम इसकी गैस बंद कर देंगे। सीटी मत आने दीजिएगा क्योंकि सीटी आने का मतलब है चावल ओवर कुक हो जाएगा। हमारा चावल हमें खिला खिला सा चाहिए, ठीक है। ये देखिए, ये अब मैंने इसका ढक्कन खोल दिया है। कितना बेहतरीन रंग आया है ना, कहीं पे वो ऑरेंज सा कलर दिख रहा है और कहीं वाइट दिख रहा है। साथ में आप जब इसे खाओगे और साथ में बीच बीच में वो जो सोयाबीन बड़ी आएगी ना, बहुत ही टेस्टी लगता है। बहुत ही इनवाइटिंग साइज़ का लुक आ रहा है और आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपकी बिरयानी कैसी बनी है। और मुझे उम्मीद है कि आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करेंगे। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसको इम्प्रूव करने में मेरी हेल्प करिए। Thank you for watching and giving me your full support. ये हम्म बहुत ही सुंदर सी बिरयानी बनके तैयार है। और इस पर मैं फिर से ये सारे बचे हुए प्याज के लच्छे डाल दे रही हूँ, वो ऊपर से और भी बढ़िया टेस्ट आता है इसका। खूब सुंदर सी ये बिरयानी दिख रही है, जितनी सुंदर है उतनी ही टेस्टी भी है। आप ज़रूर ट्राई करिएगा।